आज आप सभी लोगों ने देखा कि हमारे प्रधानमंत्री मोदी साहब ने परीक्षा पर चर्चा की हुई है और छात्रों से उन्होंने बात की हुई है। तो आज की जो परीक्षा पर चर्चा रही है, इसकी क्या महत्वपूर्ण बातें रही हैं, उन्हें हम लोग देख लेते हैं। और अगर आपके पास टाइम है तो इनका पूरा स्पीच आप लोग सुन सकते हैं। उसे सुनना भी चाहिए। मुझे लगता है कि जब आप हमारे देश के प्रधानमंत्री साहब कोई भी संबोधन करते हैं तो उसे सुनना हर परीक्षार्थी के लिए, अगर आप किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो सुनने में कोई बुराई नहीं है, चाहे आप लोग उन्हें पसंद करते हो या ना पसंद करते होंगे, लेकिन कुछ सीखने को तो मिलेगा ही। तो अभी हाल ही में कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं, इन्हें देख लीजिएगा। अगर आपके पास टाइम है तो उनके उस भाषण को जरूर सुनिएगा आप लोग। परीक्षा जीवन का सहज हिस्सा है, ये प्रधानमंत्री के द्वारा कहा गया है कि मन में तय कर लीजिए कि परीक्षा जीवन का सहज हिस्सा है और हमारी विकास यात्रा के ये छोटे-छोटे पड़ाव हैं। इस पड़ाव से पहले भी हम गुजर चुके हैं, पहले भी हम कई बार परीक्षा दे चुके हैं। जब ये विश्वास पैदा हो जाता है तो आने वाली परीक्षा के लिए ये अनुभव आपकी ताकत बन जाते हैं। तो इस बात को भी आप लोग नोटिस करिए और याद रखिए, कोई भी जब संबोधित करता है, कोई किसी टॉपिक पर चर्चा करता है तो उसे सुन लिया करिएगा। अगर आपको लगता है कि उसमें कुछ अच्छी बातें हैं तो उन्हें फॉलो कर सकते हैं, वरना फिर सुनने में क्या जाता है, आपको जबरदस्ती थोड़ी कोई फॉलो करवाएगा। अपने अनुभव को छोटा मत मानिए। पीएम मोदी साहब ने कहा है कि छात्रों से कहा है कि परीक्षा की तैयारी के दौरान अपने अनुभवों को जिस प्रक्रिया से आप गुजर रहे हैं उसको आप कतई छोटा मत मानिए। दूसरा, आपके मन में जो पैनिक होता है उसके लिए मेरा आपसे आग्रह है कि आप किसी दबाव में मत रहिए। जितनी सहज दिनचर्या आपकी रहती है उसी सहज दिनचर्या में आप अपने आने वाले परीक्षा के समय को भी बिताएं। अगली बात क्या है, पढ़ाई में माध्यम समस्या नहीं है। प्रधानमंत्री साहब ने कहा है कि मन कहीं और होगा तो सुनना ही बंद हो जाता है। जो चीजें ऑफलाइन होती हैं वही ऑनलाइन भी होती है। इसका मतलब है कि माध्यम समस्या नहीं है, समस्या मन को बताया है उन्होंने। और माध्यम ऑनलाइन हो या ऑफलाइन, अगर मन पूरा उसमें डूबा हुआ है तो आपके लिए ऑनलाइन या ऑफलाइन का कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इन्होंने एक बात और कही हुई है, रियल में पढ़ते हैं या रील देखते हैं, रियल में पढ़ते हैं या रील देखते हैं। प्रधानमंत्री ने जब आप ऑनलाइन पढ़ाई करते हैं तो क्या आप सच में पढ़ाई करते हैं या रील देखते हैं? आजकल यूट्यूब पर आप देखिए, फेसबुक पर आप देखिए, काफ़ी रील वायरल होती रहती है, उनमें आप लोग काफ़ी टाइम बर्बाद कर देते हैं। तो उसी को लेकर प्रधानमंत्री साहब ने देखा होगा तो उन्होंने भी बताया हुआ है।
दोष ऑनलाइन या ऑफलाइन का नहीं है। क्लास में भी कई बार आपका शरीर क्लास में होगा, आपकी आंखें टीचर की तरफ होंगी, लेकिन कान में एक भी बात नहीं जाती क्योंकि आपका दिमाग कहीं और होता है। और रियल में देखिए आप लोग, हकीकत ये है कि जब आप लोगों ने देखा होगा कि आप लोग ऑनलाइन के लिए मोबाइल, लैपटॉप, टैबलेट इस तरह के किसी भी आप लोग सिस्टम पर जाते हैं, तो आपने देखा होगा कि आपको अगर वहाँ पाँच मिनट का काम होता है पढ़ाई के लिए तो उस पर आप लोग तीस मिनट बिता देते हैं, एक घंटे बिता देते हैं। तो यही आप लोग ऑनलाइन का फ़ायदा तो है, लेकिन उसे आप लोग टाइम मैनेजमेंट भी करना सीखिए। अपने भीतर घुसने का आनंद, ये भी प्रधानमंत्री ने कहा है। प्रधानमंत्री ने छात्रों से कहा है जितना आईपैड, मोबाइल फोन के अंदर घुसने में आनंद आता है, उससे हजार गुना आनंद अपने भीतर घुसने का होता है। दिन भर में कुछ पल ऐसे निकालिए जब आप ऑनलाइन भी नहीं होंगे, ऑफलाइन भी नहीं होंगे, बल्कि इनर लाइन होंगे। जितना अपने अंदर जाएंगे आप अपनी ऊर्जा को अनुभव करेंगे। और लगता है, मुझे भी लगता है कि देखिए चौबीस घंटे का समय मिलता है तो पाँच दस मिनट कम से कम आप लोगों को देख तो लेना चाहिए, अपने आप से बात जरूर करनी चाहिए। आप लोगों को देखना चाहिए कि आप लोग क्या कर रहे हैं, किस दिशा में जा रहे हैं, समझ रहे हैं। ऑनलाइन ऑफलाइन का मतलब पीएम ने, प्रधानमंत्री ने छात्रों को पढ़ाई के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन का मतलब समझाया। पीएम मोदी ने कहा है कि ऑनलाइन पाने के लिए ऑफलाइन बनने के लिए पाने के लिए है और ऑनलाइन ऑफलाइन बनने के लिए। मुझे कितना ज्ञान अर्जित करना है मैं अपने मोबाइल फोन पर ले जाऊंगा, ले आऊंगा और जो मैंने वहां पाया और ऑफलाइन में मैं उसे पन पने का अवसर दूंगा। ऑनलाइन का अपना आधार मजबूत करने के लिए उपयोग करें, ऑफलाइन में जाकर उसे साकार करें। तो ये भी याद रखिए। खुद को प्रेरित करने वाली बातों को जानें। पीएम मोदी ने कहा है कि खुद को जानना बहुत जरूरी है और उसमें भी कौन सी बातें हैं जो आपको निराश करती हैं उन्हें जानकर अलग कर लें और फिर आप ये जान लें कि कौन सी बातें आपको सहज रूप से प्रेरित करती हैं। आप स्वयं के विषय पर जरूर विश्लेषण कीजिए। और पीएम मोदी ने कहा है कि मोटिवेशन का इंजेक्शन लगता है तो उसे लगवा दें। और पीएम मोदी ने कहा है कि पहले आप खुद को ऑब्जर्व कीजिए और आपको कौन सी बातें होती हैं जिससे जिससे आपका हौसला कम होता है। एक दिन, सप्ताह या महीने में आपको पता लग जाएगा। फिर आपको पता लग जाएगा कि एक मेरे लिए कठिन है। इसके बाद आप उसे दूर करने पर काम कर सकते हैं। आगे पीएम साहब ने कहा है कि अपनी अधूरी आकांक्षाओं को बच्चों पर ना थोपें। पीएम मोदी ने परीक्षा पर चर्चा के दौरान छात्रों के साथ ही शिक्षकों और माता-पिताओं को भी सलाह दी है। पीएम मोदी ने कहा है कि माता-पिता शिक्षकों को अपने स्वयं के सपनों, अधूरी आकांक्षाओं को बच्चों पर नहीं थोपना चाहिए। पीएम ने कहा है कि अपने बच्चों पर अपनी आकांक्षाओं का भार ना डालें, इससे बच्चे बिना किसी दबाव के आगे बढ़ पाएंगे। अब देखिए, सीधी सी बात है कि आजकल आपके समाज में देखते होंगे बच्चा बनना कुछ चाह रहा है, बच्चा को पढ़ना कुछ और चाह रहा है, लेकिन बाप बाप उसे प्रेशर देकर प्रेशर देकर आपने देखा होगा कि कुछ किसी और फील्ड में जबरदस्ती धकेल देते हैं।
और वो परफॉर्मेंस नहीं कर पाता है, तो मुझे लगता है बच्चे पर छूट होना चाहिए। वो किस फील्ड में, फील्ड में जाना चाहता है, किस तरह से परफॉर्मेंस करेगा, ये वो उस पर नहीं निर्भर करता है। कुछ भी करें विरोध का स्वर तो उठता ही है। प्रधानमंत्री ने कहा है कि सरकार कुछ भी करे तो कहीं ना कहीं से तो कोई विरोध का स्वर उठता ही है, लेकिन मेरे लिए खुशी की बात यह है कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी का हिंदुस्तान के हर तबके ने पुरजोर स्वागत किया है, इसलिए इस काम को करने वाले सभी लोग अभिनंदन के अधिकारी हैं। आप नई जो शिक्षा नीति आई हुई है उसी की बात हो रही है। बीसवीं सदी की सोच से क्या इक्कीसवीं सदी में आगे बढ़ सकते हैं? प्रधानमंत्री साहब ने कहा है कि क्या हम बीसवीं सदी की सोच नीति व्यवस्था से इक्कीसवीं सदी में आगे बढ़ सकते हैं? हमें इक्कीसवीं सदी के अनुकूल अपनी सारी नीतियों व्यवस्थाओं को ढालना चाहिए। अगर हम अपने आप को विकसित नहीं करेंगे तो हम ठहर जाएंगे और बिछड़ जाएंगे। अब आप समझिए कि एक समय यात्रा करने के लिए आप लोग बैलगाड़ी का उपयोग करते थे, क्या आज भी हम लोग उसी का उपयोग करें? दूरी जा, दूर जाना है तो कई महीने लग जाएंगे, सालों लग जाएंगे। तो समय के साथ बदलता रहना चाहिए, ठीक है। तो यही कुछ खास बातें रही हैं। और अगर पूरी आप लोगों को उनकी स्पीच सुननी है तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नाम से आप लोग सर्च करेंगे स्पीच, लेटेस्ट स्पीच, तो आप लोगों को कई मिल जाएंगे। उनका जो चैनल बना हुआ है उस पर भी आप लोग जाकर देख सकते हैं, ठीक है।